राधे राधे दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल स्वास्तिकखाना में आप सभी का स्वागत है। आज की हमारी स्वास्तिकखाना रेसिपी है सोया बड़ी की सब्जी, जो कि प्रोटीन से भरपूर है और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगती है। रेसिपी शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। बनाते हैं सोया बड़ी की सब्जी। तो उसके लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर बाउल लिया है और इसमें हम डाल देंगे soya chunks या सोया बड़ी, जो कि हमने लगभग लिए हैं 80 ग्राम। एक बाउल में डालने के बाद में अब हम इसे अच्छे से पानी में 10 से 15 मिनट के लिए अच्छे से भिगो करके रख देंगे। 10 से 15 मिनट के बाद में अब हम जो है एक कुकर लेंगे और कुकर में जो है सारे सोया बड़ी को हम ट्रांसफ़र कर देंगे और कुकर में हम एक विसल आने तक इसे अच्छे से पका लेंगे। सोया बड़ी जो है कुकर में बिल्कुल अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाएगी, इसलिए हमें थोड़ा सा पानी डाल करके इसे अच्छे से एक विसल आने तक पका लेना है। तो आप देख सकते हैं हमारी सोया बड़ी जो है अच्छे से परफेक्टली पक चुकी है, एकदम से बिल्कुल सॉफ्ट हो चुकी है। अब जो है हम एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में सबसे पहले हम तेल डालेंगे और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। जब तेल गर्म हो जाए तो हम डालेंगे इसमें हींग, तेज पत्ता और दालचीनी और 5 से 6 काली मिर्च। और अब हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच राई, 1 चम्मच हम इसमें डाल देंगे तिल और 1 चम्मच हम इसमें डाल देंगे जीरा। सारे मसाले तड़कने के बाद में अब हम इसमें डाल देंगे 2 से 3 बारीक कटी हुई हरी मिर्च और मिर्ची को भी हमें अच्छे से तड़का लेना है। जब मिर्ची भी 1 से 2 मिनट में अच्छे से तड़क जाए तब हम इसमें डालेंगे 2 मीडियम साइज के बारीक कट किए हुए टमाटर। टमाटर डालने के बाद में अब हम इसमें डाल देंगे 1 चम्मच नमक। नमक से टमाटर जो है बिल्कुल जल्दी से गल जाएंगे और आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर और टमाटर को हम अच्छे से मीडियम फ्लेम पर अच्छे से इन्हें पका लेंगे। 3 से 4 मिनट में टमाटर जो है अच्छे से पक जाएंगे। अब हम इसमें डालेंगे 2 से 3 चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच हम डालेंगे यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और 1 चम्मच हम डाल देंगे यहाँ पर धनिया पाउडर। और सभी को अच्छे से मिक्स करते हुए हमें लो फ्लेम पर मसाले को अच्छे से पकाना है। और अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और पानी ऐड करने के बाद में इसे लो फ्लेम पर अच्छे से 2 से 3 मिनट तक हमें मसाले को अच्छे से पका लेना है। मसाला जो है अच्छे से पक चुका है, तेल भी इसमें सेपरेट होने लगा है। अब हम इसमें soya chunks डाल देंगे और soya chunks डालने के बाद में इसे अच्छे से मिक्स करते हुए इसे अच्छे से हम थोड़ी देर 2 से 3 मिनट तक पकाएंगे और उसके बाद में हम इसमें 1 से 1.5 ग्लास पानी ऐड कर देंगे। हम सोया बड़ी की सब्जी जो है यहाँ पर रसेदार बना रहे हैं, इसलिए हमने थोड़ा पानी एक्स्ट्रा ऐड किया है। आप चाहें तो पानी की मात्रा कम भी रख सकते हैं।
सब्जी जो है बिल्कुल अच्छे से उबलने लगी है। अब हम यहाँ पर डाल देंगे आधा चम्मच गरम मसाला और इसे एक से दो मिनट तक पकाते हुए अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा हरा धनिया और बस अच्छे से मिक्स करके हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे। तो तैयार है हमारी गर्मा गर्म सोया बड़ी की सब्जी, जो कि प्रोटीन से भरपूर है और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो आप इसे गर्मा गर्म चपाती के साथ में सर्व कर सकते हैं। आप भी एक बार इस तरीके से अपने घर में सोया बड़ी की सब्ज़ी ज़रूर बनाएं। आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको हमारा वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat. Thanks for watching. Please like, share and subscribe. Okay bye. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना और अपने चाहने वालों का ख्याल रखिएगा।